हेलो दोस्तों, आप देख रहे हो Fk guru चैनल। दोस्तों, आज मैं 10 बकरी से बताऊंगा कितना उसमें फायदा होता है। अगर 10 बकरी आप लेते हैं देसी बकरी तो, और कितना आपको उसमें खर्च आएगा, इसके बारे में हम बताएंगे। आइए सबसे पहले हम देखते हैं, ये 10 बकरी हम खरीद रहे हैं ऊपर में, तो ये आपको चालीस हजार रुपये में, हमको पैंतीस से चालीस रुपये में आपको 10 बकरी मिल जाएगा। उसके बाद एक बकरा आपको लेना पड़ेगा, वो लगभग आपको छह से सात हजार मिले, मिल जाएगा। वो पूरा सैंतालीस हजार रुपये आपको खर्च लगेगा। बिजनेस अगर चालू करते हैं तो इतना पैसा आप में खर्च लगेगा। प्लस पाँच से दस हजार रुपये आपको एक छोटा शेड बनाना है। 10 बकरी के लिए ज्यादा आपके बड़ा शेड बनाने की जरूरत नहीं है। कोई प्लानिंग का पूस का जो बनता है, एक छोटा शेड आप बना सकते हैं, 2 से 3 हजार में भी बन सकता है। ठीक है, तो आप जितना नॉर्मल से नॉर्मल बनाइए, छोटा बिजनेस बड़ा होने के बाद फिर आप बड़ा फार्म कर सकते हैं। अब बात करते हैं, आपको बकरी वही खरीदना है जो आप लोकल एरिया से खरीदते हैं, किसान से खरीदते हैं, वही बकरी खरीदना है जो बच्चा देने वाली हो। या एक बार बच्चा दे चुकी हो या दो बार बच्चा दे चुकी हो, वो खरीदिए। नया मत लीजिए, जो बच्चा देने वाली, जैसे नया अभी कोई बच्चा नहीं दी वो मत लीजिए। अगर आप नया किसान है, छोटे किसान है तो, अगर आपका पूंजी की कमी है तो, तो आप एक बार या दो बार जो बच्चा दी है उसको ले लीजिए। उसे क्या हो, दो बच्चा देगी वो बकरी, ये 2-3 बकरी ये बच्चा देती हैं, 4 भी दे देती है कोई कोई बकरी, तो कम से कम आप 2 बकरी मान लीजिए। अब यहाँ हम मान लीजिए अगर 10 बकरा लेते हैं, बकरी लेते हैं, 10 बच्चा देती है तो आपको 40 होगा। ठीक है, 10 से नहीं सॉरी 20 होगा, एक बार देगी तो 20 होगा। तो 20 में से हम 5 उसको मान लेते हैं, लॉस में मान लेते हैं, उससे हमको लॉस हो गया, मान लीजिए घटा हो गया तो 15 होगा। 15 में से 8 हम बकरी को मान लेते हैं, 7 बकरा को हम मान लेते हैं। तो आपको अगर एक बकरी जो है, एक बकरी जो है आपको कम से कम 4000 में सेल होगा। अब जो खस्सी जो होगा एक साल में आपको वो 6000 में सेल होगा, 6 से 7000 भी हो सकता है, 8000 भी हो सकता है, मगर हम एक नॉर्मल मान लिए 6000 रुपया। तो ये पूरा टोटल हो जाएगा आपको 82,000 रुपया। आपको ये दोनों जो है आप जनवरी में अगर ये बच्चा पैदा कर रही है होगा तो आपको लास्ट साल में यानी 2020 लास्ट में आपको 82,000 का ये सेल होगा। उसके बाद फिर वो बकरी आपको जून में बच्चा देगी, मान लीजिए जून लास्ट में या जून फर्स्ट तक बच्चा देगी, उसमें आपको फिर 15 वो बच्चा मान लीजिए, क्योंकि 5 हम उसको हटा देते हैं, 25% हम उसको हटा देते हैं, मर गया कुछ हो गया। फिर आपको मान लीजिए 3000 में हम बेचते हैं, नॉर्मल एक रेट 3000 में बेचते हैं, तो आपको 45,000 रुपया आपको होगा। तो टोटल यहाँ आपको हो गया बयासी हजार, पैंतालीस हजार, एक लाख सत्ताईस हजार रुपया हो गया टोटल ये।
आपको खर्च आता है एक बकरी पे कम से कम एक साल का खर्च एक हज़ार रुपया आएगा। अगर पचास ग्राम दाना देते हैं, क्योंकि ये लोकल बकरी है, देसी बकरी है, इसमें ज़्यादा ये चराई पर रहती है, ज़्यादा इसमें खर्चा नहीं है, मगर तब भी हम साल का खर्च एक हज़ार रुपया मान रहे हैं। दवा हो गया आपको या कोई प्रॉब्लम आ गया तो ये लेकर हम मान रहे हैं। प्लस पचास ग्राम आपको गेहूं या जौ या मक्का मिक्स करके आपको पचास ग्राम दीजिएगा तो उसके आप उसको फायदा होगा। इसलिए तो हम साल में वो लोग कम से कम पाँच सौ रुपया का दाना वो खाएगी, पाँच सौ रुपया दवा हुआ और भी खर्च में मान लीजिए, मेहनत तो आपका लगेगा, ये तो है मेहनत आपका लगेगा, क्योंकि अब नए फार्म किए हैं, छोटा बिजनेस किए, इसलिए आपको मेहनत आपका लगेगा। उसके बाद जनवरी से जो जो जनवरी बचा देगी वो लास्ट दिसंबर तक पंद्रह होगा तो पंद्रह हज़ार रुपया प्लस ये जो जून में देगी वो छः महीना का बच्चा होगा तो उसमें साढ़े सात हज़ार रुपया खर्चा, यानी बत्तीस हज़ार रुपया खर्चा होगा। सब लेके पंचानवे हज़ार रुपया आपको बचेगा। टोटल खर्च पंचानवे हज़ार रुपया आपको बचेगा। जाना चाहते हैं, अगर पूंजी हटाइएगा तो कम हो जाएगा, मगर पूंजी तो आपको बकरा बकरी ऑलरेडी है वहाँ पे, आपको पंचानवे हज़ार रुपया फायदा होगा। और भी हटा दीजिए तो अस्सी हज़ार रुपया आपको दस बकरी में बेनिफिट होना ही होना है। ओके दोस्तों, अगर चालीस पचास कर रहे हैं तो ज़्यादा फायदा होगा आपको। ओके दोस्तों, thank you for watching.